इसे चल रहा? और आप का ती फॉर चुका है, आप T4 के लिए ट्रेलिंग में लुटन कर ले हो? यहां पे stop loss revise हो जाएगा फिर मान लीजे कि अभी यहां पे stop loss है यह जब यह उपर बढ़ना चलो होगा और जैसे यह high टूटेगा यह stop loss यहां से हट करके यहां आ जाएगा ठीक है यह पहले वाला हट चुका है तो ऐसे करके फिर यह उपर जाएगा फिर यह नीचे आएगा फिर नीचे आ करके जब यह फिर वापस उपर बढ़ना चलोगा फिर इसको हाई को तोड़ेगा ना जैसे हाई टूटा जैसे हाई टूटा यह stop loss यहां से हट करके यहां आ जाएगा यह एक तरीका है ठीक है method one of stop यह swing loss पे stop को revise करना या इसी को आप उल्टा कर लो अगर करने वाली है वहां पर तो आप यह swing low वाला system नहीं अपना पाऊगे वहां पर पिछले दिन का लास्ट केंडल का लो जो है मैं देखो सारे example bullish वाले case के बता रहा हूं ठीक है so that आपको आप bullish सही relate करना है इसको ठीक है और bearish के case में आपका last candle का high हो जाएगा ठीक है अब एक और case बताता हूं पर बोलिक सार एक बहुत अच्छा तरीका है मगर उसको आपको revise करना पड़ता है इसको आपको revise करना पड़ता है उसकी settings को revise करना पड़ता है वह चीज में यहां नहीं कब़र कर सकता अगर आप देखो के जाके थोड़ी उसकी settings से आपको पड़ेगा हार एक stock के लिए काफी time तक write करवा लेता था मगर फिर मैंने notice कि अलग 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 तरीके से यह काम गड़ता है तब मैंने revise किया हर एक stock के हिसाब से मगर फिर उसके बाद में और नए तरीके पता चले stop loss के तो फिर वो follow होना उतना बंद हो गया ठीक है तो यह दो तीन तरीके है ठीक है इस stock में से एक stock down जा रहा है ठीक है अब क्या होगा कि बाखी के जो चार stock है remaining जो चार stock है वो तो आप है ठीक है वो इसको support देने लग जाएंगे इसी को कहते है portfolio diversification का फाइदा आपने सुना होगा यह कावद की सारे अंडे एक ही basket में रखने चाहिए वही बात है कि आपने क्योंकि अपने stocks वो divide कर दिया कर दिया तो अब सब अलग-अलग industry में अलग-अलग companies में तो एक नीचे भी जा रहा है तो चार उपर जा रहे हैं वह आपको minimize कर देगा रिस्क को भी आपका अगर यह भी उपर जाता तो और अच्छा होता एक तीसरा केस समझिए एक अलगी केस है जहां पर की करोणा वाइरस वाला केस है एकदम स्विफ्ट डाउन फॉल आया ठीक है अब वहां पर तो यह पांचों इस्टॉक्स उपर डाउन जाने वाले वहां पर आप क्या कर सकत है ठीक है और यह डिपेंट करता है आपके पोटफोलियो के साइस पर ठीक है तो अब अलग चीजें अलग बिलकुल डायरेक्शन है क्योंकि वह कवर नहीं हो पाएगा क्योंकि किसी की क्यापिटल कितनी वह आपको अपने हिसाब से देखना पड़ता है ठीक है